के अप लोग अच्छी हो तो यह यह मेरी न्यूव वीडियो कैसे लगते विलोग कमेंट सेक्षन में कमेंट करके बताएगा और जो भी आपको देखना है आप कमेंट किया करके मैं उसको पिन करूंगी और पूरा करने की कोसिस करूंगी तो बाइ टाइटल आप समझ ही कहें ह यह है एक एनांस्मेंट वीडियो जो कि मुझे आप लोग के साथ सेयर करने थी बिग एनांस्मेंट है मेरे लिए तो बहुत जादा तो यस आइम प्रेगनेंट यह यह है मेरी सेकंड प्रेगनेंसी और फर्स्ट की जरनी कैसी रहे उस पर मैं अलग वीडियो बना दूंगी और अगर आप नई मोम बनते हो तो उसके साथ बहुत कुछ अरजस्ट करना होता है जो कि मेरे साथ भी है बहुत जादा वीडियो भी आप लोगों ने देखा होगा कि बहुत रुक रुक के जा रहा था मतलब ऐसे प्रॉपर नहीं था एक अपते दो अपते तीन अपते पे सब्सक्राइब कोई नहीं है अभी सब दूर-दूर हैं तो कुछ जादा ही जहलना पड़ गयाता है तो कोई नहीं तो यह था और भग्मान जिसको भी दें उसका पूरा करें उसका मतलब पूरा कंप्लीट करें अच्छे से और आपकी ब्लेसिंग मेरे साथ है तो यह थी और मुझे नांस करना था बहुत दिनों से कि मैं कर दूं कर दूं बता दूं आप लोगों के साथ कि मेरी प्रेग्नेंसी अभी चल रही है एंड आप अगर मन्त पूछेंगे तो यह सेक्स मन्त लगा है मुझे चट्वा महीना मेरा चल रहा है और मैंने सोचा था यह मैं फाइक मंद में रिवेल कर दूंगी बड़ शादी थी देवर की और इधर उधर भागना था तो नहीं हो पाया चीजे मतलब एक साथ मैं ऐसे जोड़के नहीं रफाई और बहुत कुछ हुआ भी जो कि अब उन सब चीजों से मैं निकलने की कोसिस कर रही हूँ और सेकंड प्रेगनेंशी में बह। फारी दिक्कते बहुत आती हैं आपको पता है मेरी बेबी पहली जो डीजा है वो भी सीचर से हुई है तो सेकेंड में कितनी दिक्कत यह आप समझ सकते हैं कि फर्स्ट से सेकंड प्रेग्नेंसी बहुत ही जाता अलग रहती है और कंसीविंग से लेके हर एक चीज़ डिफरेंट होता है और मीन क्या है कि अगर आप फिज़िव करने वाले हो या करना चाहते हो तो पूरी तरह प्लान करके करो मेंटली फेजिकली हर तरीके साब को प्रपेर रहना है क्योंकि फर्स्ट बच्चा भी आपको देखना है सेकेंड को भी देशना है और लाइफ एकदम ऐसे चेंज हो जाती है कि आप समझी नहीं पाते हो कि क्या हो रहा है क्या नहीं और जो कि है मैं तो फेजिकली बहुत सारा सा रहेंगे उसकी स्टूरी में अप लोगे साथ मतलब सॉरी स्टूरी बोलुरी हूं बताऊंगी और अभी जो 3 मांत बचे है वह ज़र्नी में है सेयर करना चाहती हूं इसलिए मैंने सुचा कि अब तो बताई देना चाहिए बहुत जादा लेट हो गया और ना बताने का कारण आपको पता है बहुत लोग बोलते हैं त्री मन्त तक मतलब नहीं बताना चाहिए और क्या हो क्या नहीं हो और आप समझ सकते हैं और उसका बहु वहुत कुछ चीज है जो कि मुझे करनी है मेर किन राल करना है वीडियो करनी है बहुत वीडियो डालनी है अफ्रेगनसी से राीड़ेड क्या है कैसी है अम रहें है और कैसे रहें कैसे नहीं आ अधारिक अगय दियु parishUp था यह में जाम अटाना तो यह है और I hope कि आप लोगों की blessing मेरे साथ हो सब कुछ अप लोग का support मेरे साथ हो मेरा 1K भी complete होने वाला है I hope इसके साथ सब कुछ अच्छा हो और जो कि डीजा के time पे possible नहीं हूँ था खाने पीने का वो भी मैं बताऊंगी कि मेरे first pregnancy से second pregnancy में क्या-क्या differences है उसका मैं अलग से वीडियो बनाऊंगी बस छोटू सा announcement था आप लोगों के साथ से एर करना था yes I am pregnant and second time जो कि मैंने conceive कि यह करा है और यह मैं आपको starting में बता दूँ IVF नहीं है नचुरल है एंड दीजा से हेलो कम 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 इनको मैं क्यासा दिखा हूँ हेलो hello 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 अब बेभी से प्यार करती है प्यार अभी है पर बाहर आने के बाद इनकी लड़ाईयां स्टार्ट होने वाली है तो यह सब था I hope कि आपको अच्छी लगी हो या अच्छी लगती हो तो लाइक से सब्सक्राइब मैं चैनल मिलते हैं आप से नेक्स्ट वीडियों तो पिखले पर वाली है जब से स्टार्ट आए